आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ Good morning students तो आज का मारा question है Show that the energy released when 3 alpha particles fuse to form a C12 atom is 7.27 mega electron volts The atomic mass of 4he is this and that of 12c is this तो 4he basically क्या है यह जो 4he है यह एक तरह का क्या है alpha particle ही तो है तो मैंने क्या किया ऐसे 3 alpha particles को fuse करवा दिया एक साथ ठीक है जब fuse करवांगा तो कुछ बने का और क्या बन गया 12c बन गया और यह जो 12c इसके साथ कुछ नो कुछ energy release होई होगी अभी जो energy released है यह होती क्या है यह एक nuclear reaction है इसका मतलब जितना mass destruction होगा उतनी energy release होई होगी तो बस इतना ही बताओ कि इसमें कितनी mass destruction हुआ उसकी equivalent energy बनीगी माल लेते हैं delta mass destruction हुआ into c square तो अभी यह होगा total energy जो इस mass destruction होने पे बनी होगी तो delta m c square यहाँ पर मैं क्या डालूँगा यहाँ पर मैं डालूँगा कि product side कितनी energy mass इसते फिर minus करना पड़ेगा देखो product side कितने mass इसते तो मैं बोल सकता हूँ 3 times of mass of 4 actually right कहरेंगा मतलब इसके जैसे 3 है न तो 3 times mass यह minus इसका जो भी mass आ रहा होगा mass of c12 item into c square करना है बस अब तो काम होई गया values put करो 3 into इसकी value दे रखी हमें यह 4.0026 minus यहाँ value दे रखी हमें 12.0000 और unit U है U तो U की value हमें पता है 931.5 mega electron volt per c square होती है और multiply में c square तो cancel हो गया पता हमारा answer directly mega electron volts में आ जाएगा और इसको solve करते हैं हमें value मिल जाती है 7.27 mega electron volts और यही हमें proof करना था ठीक है तो हम बोल सतते हैं hence proofed तो I hope सबको question समझें आ गया होगा Okay Classics to 12 से लेके meet IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही राउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट 8444 चार्स उपर करें जादा